नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं CB LIN टैबलेट के बारे में कि जो महिलाओं के अंदर बांझपन के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यूज़ की जाती है। दूसरा हम कहें तो महिलाओं में जो यौन समस्याएं होती है, इनफर्टिलिटी का प्रॉब्लम होता है, या फिर पीसीओडी या फिर जो पीसीओएस का जो हम प्रॉब्लम कहते हैं कि जिसको Polycystic ovarian syndrome कहते हैं, कि जो नॉर्मल ओवेरीज के कंडीशन में यहाँ पे बहुत सारे सिस्ट देखने को मिलते हैं ओवेरीज के अंदर। तो ये समस्या को ठीक करने के लिए भी ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तो इसके बारे में डिटेल में जानते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं CB LIN टैबलेट के बारे में। तो ऐसे ही आपको बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखना है तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर, कि जहाँ पे आप ऐसे ही बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीख सकते हैं। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं CB LIN टैबलेट के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम डोपामाइन एगोनिस्ट कहते हैं और सीबिलिन जो है उसका ब्रांड नेम है और उसके अंदर जो सॉल्ट कंटेंट की हम बात करें तो वो है कैबरगोलिन 0.5 मिलीग्राम और इसको ये मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो है वो उसके मैन्युफैक्चर है। तो अब यहाँ पे उसके लेबल की स्टडी हम करते हैं तो एक जो स्ट्रिप होती है उसके अंदर दो टैबलेट्स जो अवेलेबल होती है। यहाँ पे जो आप देख रहे हैं स्ट्रिप, तो यहाँ पे ये साइड एक टैबलेट है और ये दूसरी साइड ये दो टैबलेट रहती है स्ट्रिप्स के अंदर। यहाँ पे मैन्युफैक्चरर्स की डिटेल देख सकते हैं, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, और फिर सॉल्ट कंटेंट यहाँ पे लिखा हुआ है कैबरगोलिन की जो इंडियन फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग टू बना हुआ है और ये सीबलिन हो गया उसका ब्रांड नेम। फिर ये जो है वो अनकोटेड टैबलेट रहती है। यहाँ पे आप खास देख सकते हैं कि जो अनकोटेड टैबलेट रहती है, टैबलेट्स के ऊपर किसी भी प्रकार का कोटिंग नहीं है, 0.5 मिलीग्राम के उसकी स्ट्रेंथ होती है। और यहाँ पे खास लिखा है कि ये का जो डोज है वो आपको प्रॉपर गायनेकोलॉजिस्ट के सलाह के अकॉर्डिंग टू लेना होता है और जो प्रोटेक्ट करना होता है उसको लाइट एंड मॉइस्चर से और 25 डिग्री या फिर उसके टेम्परेचर पे उसको जो है वो स्टोर किया जाता है। शेड्यूल एच ड्रग होने के कारण उसका सेल्फ मेडिकेशन नहीं करना चाहिए। प्रॉपर हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स के प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको रिटेल में बेचनी भी चाहिए और उनके एडवाइस के साथ ही उसको यूज़ की जानी चाहिए। तो अब बात करते हैं कैबरगोलिन के बारे में। तो ये क्या है, एक डोपामाइन एगोनिस्ट मेडिकेशन है और जो एक टाइप का अर्गोट डेरिवेटिव कहा जाता है और पोटेंट डोपामाइन रिसेप्टर एगोनिस्ट कहा जाता है ऑन डी टू रिसेप्टर। और जो हाइपरप्रोलैक्टिनीमिया की जो कंडीशन है, ऐसे कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन खासकर प्रिस्क्राइब की जाती है।
तो अब आपको माइंड में ज़रूर से सवाल होना चाहिए कि हाइपर प्रोलैक्टेमिया क्या है। तो ऐसे कंडीशंस के आपके शरीर के अंदर जो प्रोलैक्टिन हार्मोन होता है उसकी मात्रा जो है वो बहुत सारी बढ़ती जाती है और उसके कारण जो है वो इनफर्टिलिटी या फिर पीसीओडी जैसे प्रॉब्लम्स होते हैं। तो वो प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तो हाइपरप्रोलैक्टेमिया में एक्चुअली होता क्या है, तो प्रोलैक्टिन का जो लेवल है वो नॉर्मल से बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे आप देखो कि समझो कि कोई नॉन प्रेग्नेंट है, प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हुई है, तो ऐसे कंडीशन में जो प्रोलैक्टिन का जो लेवल होता है वो होता है दो से लेकर 29 नैनोग्राम पर मिलीलीटर, और प्रेगनेंसी के अंदर उसका लेवल होता है 10 से लेकर 29 नैनोग्राम पर मिलीलीटर जितना होता है। पर कुछ केसेस के अंदर नॉन प्रेगनेंसी के में अंदर भी ये प्रोलैक्टिन का लेवल काफ़ी ज़्यादा होता है कि मान लो कि किसी का प्रोलैक्टिन का लेवल 35 होता है, किसी का 50 होता है, किसी का 100 200 इतना भी आ रहा है नॉन प्रेग्नेंट कंडीशन में, तो उसको हम हाइपर प्रोलैक्टेमिया कहते हैं। और उसको ठीक करने के लिए भी ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है, because prolactin का लेवल बढ़ने से प्रॉब्लम क्या होता है, इनफर्टिलिटी का प्रॉब्लम होता है, सेक्सुअल प्रॉब्लम्स होते हैं महिलाओं के अंदर की जिसको हम यौन समस्याएं कहते हैं, और तीसरा बोन लॉस का जो प्रॉब्लम होता है तो उसको ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तो हाई प्रोलैक्टिन के कारण क्या होता है कि एक तो आपका ओवैल्यूशन जो होता है उसके ऊपर असर होता है, वो टाइम पे नहीं होता, और दूसरा मेंस्ट्रुअल साइकिल पे असर होता है, और तीसरा जो ब्रेस्ट होते हैं उनमें से मिल्क प्रोडक्शन करने का भी काम करवाता है ये प्रोलैक्टिन। और प्रोलैक्टिन जो है वो स्पेशली ऐसा हार्मोन है कि जो पिट्यूटरी ग्लैंड जो होती है वहाँ के कंट्रोल के थ्रू वो रिलीज़ होता है। पर समझो कि पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर कोई ट्यूमर है या फिर पिट्यूटरी ग्लैंड रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो भी वो हार्मोन का सिक्रेशन जो है वो बढ़ता रहता है। तो अब बात करते हैं ये टैबलेट के बेसिक यूज़ के बारे में। तो जो इनफर्टिलिटी का जो प्रॉब्लम है कि जिसको बांझपन का प्रॉब्लम कहते हैं, यौन समस्याएं कहते हैं महिलाओं के अंदर, हाइपरप्रोलैक्टेमिया का प्रॉब्लम है, Polycystic ovarian syndrome या फिर पीसीओडी का जो प्रॉब्लम कहते हैं, फिर मिल्क सिक्रेशन को कम करने के लिए या फिर बंद करने के लिए भी ये प्रिस्क्राइब की जाती है, ओवैल्यूशन साइकिल को नॉर्मलाइज करने के लिए भी यूज़ की जाती है, और जो एमेनोरिया की जो कंडीशन है कि जिसके अंदर पीरियड्स आते ही नहीं है या फिर बहुत टाइम से पीरियड्स बंद हुए हुए हैं, तो वो प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए भी ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब की जाती है। अब बात करते हैं उसके दूसरे रिसर्च के अकॉर्डिंग टू, तो ये जो पीसीओडी या फिर जो पीसीओएस की जो कंडीशंस कहते हैं उसमें भी उसको प्रिस्क्राइब किया जाता है। और उसके कारण जो है वो क्या होता है कि स्पेशली जो प्रोलैक्टिन का लेवल कम होने के कारण जो प्रोलैक्टिन बढ़ने से जो होने वाली समस्याओं को ये मेडिकेशन जो है वो ठीक करती है। तो ये क्या करता है, डोपामाइन क्या करता है, प्रिवेंट करवाता है हमारे बॉडी को जो प्रोलैक्टिन रिलीज़ होता है उसको प्रोड्यूस होने से रोकता है कि जिसके कारण ये मेडिकेशन लेने के बाद धीरे धीरे प्रोलैक्टिन का लेवल कम होता जाता है और जो प्रॉब्लम होता है वो धीरे धीरे कम होने लगता है। अब आगे बात करते हैं उसके मैकेनिज्म के, तो ये क्या करता है, डोपामाइन जो एक केमिकल है कि जो हमारी बॉडी बनाती है और डोपामाइन क्या करता है, प्रिवेंट करता है बॉडी को रिलीज़ करने से प्रोलैक्टिन को। तो हमारी ये जो मेडिकेशन है डोपामाइन एगोनिस्ट के तौर के काम करती है कि जिसके कारण ये क्या करेगा कि प्रोलैक्टिन के जो लेवल है उसको रिड्यूस करने में जो है वो मदद करेगी। तो ये मेडिकेशंस लेने के बाद क्या होता है, खासकर 0.5 मिलीग्राम की ये टैबलेट लेने से प्रोलैक्टिन का लेवल जो है वो कम होने लगता है। तो उसके डोज की हम बात करें तो 0.5 मिलीग्राम एक बार ली जाती है वीक के अंदर। तो मान लो कि ये जो टैबलेट है, पहली टैबलेट तो ये रहेगी वीक वन के लिए, और उसी तरह से ये जो दूसरी टैबलेट है वो सेकंड वीक के लिए रहेगी वीक टू के लिए। तो ख़ास ये ध्यान रखना है कि वीक में एक ही टैबलेट लेनी होती है, कोई डेली गलती से भी यूज़ ना करें, वीक में सिर्फ और सिर्फ एक टैबलेट जो है वो ली जाती है। तो समझो कि पॉइंट ट्वेंटी फाइव की टैबलेट है तो दिन में वीक में दो बार, और पॉइंट फाइव मिलीग्राम है तो वीक में एक ही बार लेनी होती है। साइड इफ़ेक्ट्स की हम बात करें तो ये मेडिकेशन के कुछ लोग नोजिया वॉमिटिंग फील करते हैं, सीने में जलन होना, constipation, tiredness, dizziness, breast pain, menstrual periods थोड़े बहुत पेनफुल हो जाना, बर्निंग या फिर नमनेस जैसा फील होता है आपके हाथ पाँव लेग, तो ये कुछ कॉमन साइड इफेक्ट है। सीरियस साइड इफेक्ट के तौर पे शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग, मतलब कि सांस लेने में दिक्कत होना, ब्रीथिंग करने में प्रॉब्लम होना कि जब आप सोते हैं, कॉफ या फिर चेस्ट पेन होना, स्वेलिंग होना जाना आपके हाथ पैर एंकल्स या फिर लोअर लेग्स में, यूरिनेशन फ्रीक्वेंसी डिक्रीज हो जाना, पेन होना आपको बैक साइड में, और लम्प्स डेवलप हो जाना या फिर पेन होना स्टमक एरिया में, या फिर एबनॉर्मल विजन। तो समझो कि ये कोई भी साइड इफेक्ट सीरियस हो रही है तो तुरंत ये मेडिकेशन को आपको लेना बंद कर देना चाहिए और दूसरे सेफ अल्टरनेटिव को आपको लेना चाहिए कि जो आपके डॉक्टर या फिर आपके फार्मासिस्ट सजेस्ट करते हैं। कॉन्ट्राइंडिकेशंस की हम बात करें तो किन लोगों को ये मेडिकेशन नहीं लेनी है। पहले कंडीशन कि अगर किसी को एलर्जी है अर्गोट अल्कलॉइड्स की या फिर अर्गोट मेडिकेशंस की, कि जैसे आगे हमने बात की कि एक अर्गोट डेरिवेटिव मेडिकेशन है कि किसी को अर्गोट की एलर्जी है तो ये मेडिकेशन यूज़ ना करें, आपको हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है अर्गोट से, या फिर किसी को लीवर डिसीज़ है जिसका लीवर ऑलरेडी ख़राब है तो वो लोग ये मेडिकेशंस को यूज़ ना करें। उसके अलावा जो ऐसे लोग के जिनको हाई बीपी का प्रॉब्लम है प्रेगनेंसी के कारण, या फिर टिश्यू स्कैरिंग के प्रॉब्लम है, हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है या फिर लीवर रिलेटेड प्रॉब्लम के पेशेंट ये मेडिकेशंस को यूज़ ना करें। तो ऐसे ही सीखिए डिटेल में मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.